नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में Indian polity class number six, जिसमें आज हमारा मौलिक अधिकार fundamental rights के जितने आर्टिकल्स है उस पर ऊपर हमारा डिस्कशन होने वाला है। इससे पहले हमने क्या-क्या चीज़ें कंप्लीट कर ली है, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप इनमें से कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, JPSC, BPSC, railway, SSC, UPSI, Bihar दरोगा, झारखंड एसएससी में सचिवालय, पुलिस या दरोगा, किसी के भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं एसएससी की, और अगर आपके एग्जाम में आपको पता है कि पॉलिटी के काफ़ी इंपॉर्टेंस है, तो to the point exam oriented with concept अगर आपको कंप्लीट करना है तो आप इस सीरीज को ज़रूर फॉलो करें। इससे पहले हमने अभी तक जो है कम से कम पाँच टॉपिक कवर कर लिए हैं। पहला टॉपिक हमने देखा संवैधानिक विकास एवं विशेषताएं, मतलब जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रही है हमारे संविधान बनने के क्रम में क्या-क्या घटनाएं घटी है और क्या-क्या प्रोसेस, जो भी समितियां बनी, जो भी डेट इंपॉर्टेंट रहे, हर एक चीज़ पे हमने क्या किया वहाँ पे डिस्कशन किया है, ठीक है। और काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन था भी वो आपका। उसके बाद हमने जो डिस्कशन किया है प्रियम्बल, प्रस्तावना को, सेकंड टॉपिक हमने कवर किया है। तीसरा हमने देखा कि हमारे संविधान में जो जो बातें जो अन्य कंट्रियों से, अन्य देशों से हमने जो ली है उसके ऊपर हमने चर्चाएं की। और फिर हमने देखा जो हमारी अनुसूचियां हैं, बारह अनुसूचियों के ऊपर हमने डिटेल डिस्कशन किए। अच्छे से कंप्लीट करने के बाद हमने फिर आर्टिकल पे स्टार्ट किए हैं। आप यहाँ देख सकते हैं थर्टीन में आर्टिकल वन टू फिफ्टी वन हमारा सबसे पहले टारगेट है। तो हमने नेक्स्ट वीडियो में क्या किया था, आर्टिकल वन से आर्टिकल इलेवन तक, जिसमें पार्ट वन और पार्ट टू हमने कवर किया, मतलब भाग एक और भाग दो, जिसमें भाग एक में क्या था, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, ठीक है, और सेकंड भाग में क्या था, आपके सिटीजनशिप के, शिप के ऊपर हमने बात की थी। और पहले भाग में ही हमने आर्टिकल एक से आर्टिकल तीन चीज में हमने देखा काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की बात की, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन की बात की, उसके तहत जितने स्टेट की फॉर्मेशन और यूनियन टेरिटरी जो डेट थे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण थे। आज हम आगे चलेंगे पार्ट थर्ड में, यानी भाग थ्री, जिसमें हमें कवर करनी है fundamental rights को। और अगर आपने अभी तक ये सब वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे ज़रूर देखें। और मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि भाई एज ए मोटिवेशन मुझे आपका भी एक साथ चाहिए, वीडियो को जितना हो सकता है लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें और एक कमेंट अगर अच्छा लगता हो वीडियो, अच्छा लगता हो हमारा कंटेंट और कंसेप्ट, तो कृपया करके एक लाइक, एक शेयर और एक कमेंट जरूर करें, ताकि और भी अच्छे कंटेंट आपके साथ मैं शेयर कर सकूं। तो चलिए आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। और जो लोग भी चाहते हैं हमारा कंटेंट लेना, आप हमसे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, और जो कंटेंट है वो हमारा पेड होगा, ये भी बात आपको मैं पहले, क्योंकि आपको पता है हमारा कंटेंट ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट हमारे साथ है भी। तो खैर आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं।
आज हमारा जो होगा पार्ट थर्ड, ठीक है, भाग थ्री। टोटल कितने भाग हैं हमारे संविधान में तो आप सभी को पता होना चाहिए पच्चीस है, जिसमें हमने अभी तक दो कवर कर लिए हैं, आर्टिकल एक से ग्यारह तक। तो पार्ट थर्ड में क्या बात किया गया है इसको सबसे पहले सुन ले ध्यान से। अगर आपसे पूछा जाए कि मौलिक अधिकार किस भाग में, भाग एक में, भाग दो में या भाग तीन में, तो आप क्या जवाब देंगे? पार्ट थर्ड में, ठीक है। पार्ट थर्ड में कितने आर्टिकल्स है तो 12 से लेके 35 आर्टिकल टोटल आपके आते हैं भाग थर्ड में। तो यही अगर हम बात कर ले भाग एक, पार्ट वन में आर्टिकल एक से चार थे, ठीक है। पार्ट टू में आर्टिकल कितने थे? आर्टिकल पाँच से आर्टिकल ग्यारह थे। और पार्ट थर्ड जो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं इसमें आर्टिकल कितने हैं? बारह से आर्टिकल पैंतीस तक, ठीक। और पार्ट फोर हम लोग कवर करेंगे थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन, और उसके बाद हमारा टॉपिक वाइज पॉलिटी स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहला जो सवाल आपसे बनता है कि जो मौलिक अधिकार जो लिया गया था किस कंट्री से लिया गया, इसकी सोर्स क्या है, तो आपको पता होना चाहिए, हमने करवाया भी है पहले के वीडियो में, यूएसए है, ठीक है। जब संविधान लागू हो रहा था 26 जनवरी 1950 को, तो इस समय हमारे पास कितने fundamental rights थे? तो सात fundamental rights थे, ठीक है। बट अगर अभी प्रेजेंट में बात किया जाए तो अभी टोटल हमारे पास छः fundamental rights हैं। कितने fundamental rights अभी हमारे पास? तो छः फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार हमारे पास अभी कितने हैं? तो छः मौलिक अधिकार हैं। बट जब संविधान लागू हुआ था उस समय कितने मौलिक अधिकार थे? तो सात मौलिक अधिकार थे। अब ये बात कर ले, ये छः अभी हमारे प्रेजेंट में कितने? छः। ये छः में दो मौलिक अधिकार ऐसे हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया हमने मौलिक अधिकार कहाँ से लिया है, तो यूएसए से लिया। बट दो मौलिक अधिकार, ये दो मौलिक अधिकार हमने अदर कंट्री से लिए, और ये आपसे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में पूछा जाता है। एक तो आर्टिकल नंबर मैं आपको बताऊंगा 14, ठीक है। खैर आगे चलते हैं, वहीं पर हम देख लेंगे कि कौन सा आर्टिकल अदर कंट्री से लिया गया। बाकी जितने भी अधिकार हैं आपके, जितने भी मौलिक अधिकार हैं वो कहाँ से लिया गया, तो आपका यूएसए से। तो चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा मौलिक अधिकार भारत ने ब्रिटेन से लिया है या फिर जापान से लिया, ये चीज़ आपसे पूछता है सवाल, ठीक है। क्योंकि सबको पता है कि हमने जो मौलिक अधिकार यूएसए से लिया, बट दो मौलिक अधिकार की हम बात करेंगे जो हमने कहाँ से लिए हैं, ब्रिटेन से और जापान से। तो छह fundamental rights हैं। तो सबसे पहले हम पहले समझते हैं कि वो कौन-कौन से हमारे अधिकार हैं, ठीक है। पहला अधिकार जो आपका है, पहला अधिकार में आपके चौदह से अट्ठारह आर्टिकल, यानी कि पांच आर्टिकल आपको दिया गया है। और देखिए होता है क्या, जब आप संशोधन करते हैं, ठीक है, तो आपने जब संशोधन किया है तो इस आर्टिकल के तहत ही अगर वो बात होगी तो आर्टिकल 41 का सब क्लॉज बना दिया जाएगा, या फिर उसी आर्टिकल से और भी संबंध होगा तो आर्टिकल सब क्लॉज वन का एक बना दिया जाता है। इस तरह से उसके अंदर संशोधन करके चीज़ें रखी जाती है। तो पहला अधिकार जो बात किया गया है आपको समानता का अधिकार की बात करता है, ठीक है, आपके जो मौलिक अधिकार आपको जो दी गई। अच्छा एक चीज़ और मैं इससे पहले आपको डिस्कशन कर दूं, ये जो छः मौलिक अधिकार है, आप जैसे ही भारत में जन्म लेते हैं तो आपको ये छः मौलिक अधिकार मिल जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सरकार इसे लागू करेगी, ऑटोमेटिक आपको ये छः अधिकार मिल जाती है। और किसी भी शर्त पर अगर आपके मौलिक अधिकार का हनन किया जाता है या फिर उसका शोषण किया जाता है तो आप उसके बचाव के लिए आप क्या कर सकते हैं, न्यायालय जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं या फिर आप हाई कोर्ट जा सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है या आपसे पूछा जाता है मौलिक अधिकार का संरक्षक किसको माना जाता है, तो आप कहेंगे सुप्रीम कोर्ट को। गार्जियन ऑफ फंडामेंटल राइट कौन है, तो सुप्रीम कोर्ट, ठीक। अगर कोई भी हमारे fundamental rights की शोषण करती है तो हम क्या कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट ये जो हम जाने का जो प्रोविज़न रखा गया आपका आर्टिकल बत्तीस हमारा ये बात करती है, इसको हम लोग आगे देखेंगे। तो खैर ये चीज़ आपको समझ में आया कि आपका अगर fundamental rights जो है ये क्या है, एक जस्टिसिएबल एंड बाउंडेड है, मतलब आप इसके खिलाफ क्या कर सकते हैं, कोर्ट न्यायालय जा सकते हैं। और न्यायालय उस अगर दे फिर वहाँ पे वो चेक करेंगे कि वाकई आपका मौलिक अधिकार जो आपको मिला है और आपके मौलिक अधिकार का शोषण हुआ है, ठीक है, तो उसके खिलाफ सरकार न्यायालय क्या कर सकती है, अपना निर्णय ले सकती है। तो आपका मौलिक अधिकार ये पूछा जाता है, भाई बहुत अच्छा सवाल है ये, तो कि guardian of guardian of fundamental right यानी कि मौलिक अधिकार का संरक्षक हम किसे कहते हैं, तो न्यायालय सुप्रीम कोर्ट को कहा जाता है। अब हम आते हैं पहले अधिकार, टोटल छः अधिकार है हमारा परमा fundamental rights मौलिक अधिकार है। उसमें से पहला जो है राइट टू इक्वलिटी, मतलब समानता का अधिकार है, जिसमें आपको आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 है, ठीक। नेक्स्ट आपको जो दूसरा अधिकार आपको दिया गया स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, राइट टू फ्रीडम 19 से 22 आर्टिकल यहाँ पे दिया गया है। आर्टिकल 23 से 24 में तीसरा आपका मौलिक अधिकार दिया गया है, जिसमें ये बात करते हैं राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, मतलब शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसका मतलब ये है, समझिए क्या बोलना चाह रहा है यहाँ पे, कि जो भी अधिकार है यहाँ पे समानता, आप हर एक व्यक्ति को समान अधिकार दिया जाने की यहाँ पे आपको बात की। अगर आपको कहीं ऐसा लगे कि आपके साथ समानता नहीं किया गया, ठीक है, आपके साथ भेदभाव की जा रही है, तो आप इसके खिलाफ आप न्यायालय जा सकते हैं। उसी प्रकार स्वतंत्रता का अधिकार जो आपको दिया गया है संविधान में, कि आपके स्वतंत्रता का अगर हनन होता है या फिर आपके बाउंडेशन किया जा रहा है या आपको बाउंडेड किया जा रहा है, तो आप इसके लिए भी कोर्ट जा सकते हैं। आपका एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है, आप शोष आपका शोषण किया जा रहा है, तो आपका ये अधिकार है और आप उससे क्या कर सकते हैं, अपराधित घोषित कर सकते हैं अगर आपके साथ कोई वो शोषण करता है तो। नेक्स्ट चौथा जो fundamental rights आपको जो दिया गया है, right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। आप फ्रीडम है, आपको फ्रीडम दी जाती है कि आप किसी भी धर्म को मानने के लिए आप स्वतंत्र हैं, ठीक, हिंदू मुस्लिम सिख कोई भी धर्म को आप मानने के लिए फ्री है। अंतिम जो अधिकार दी जाती है, पांचवें अधिकार की बात कर ले तो पांचवें अधिकार में जो दी जाती है आपको right to educational and cultural, मतलब कि संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। आपको कोई भी कल्चरल एक्टिविटी हो या फिर आप किसी भी धर्म से संबंध रखते हो तो आप उसकी संस्कृति, का विस्तार करना चाह रहे हो या फिर संस्कृति से कुछ भी काम करना चाहते हो तो आपको उसके लिए फ्रीडम देती है हमारा संविधान। और आपको एजुकेशन पर्पस में भी आपको आपको ये अधिकार दिए जाते हैं कि आप बिल्कुल शिक्षा के अधिकार हैं, आपको शिक्षा से वंचित नहीं रखा जाएगा। ये हमारा फ्रीडम है। इस पर हम अभी और डिटेल जाएंगे, जो आर्टिकल हमें अभी जो जिस पे बात, लेकिन जो छः फंडामेंटल राइट जो आपको मौलिक अधिकार होती है क्या, इसे हमें समझना चाहिए। और अंतिम अधिकार जो दिया गया है कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इस पर हम आएंगे जब इस आर्टिकल पे। और इसी आर्टिकल में लिखा गया है कि अगर आपके मौलिक अधिकार का कोई भी हनन करता है, ठीक है, कोई भी शोषण कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, कोर्ट जा सकते हैं। यही बात इस पे कही गई है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32। तो टोटल कितने fundamental rights मौलिक अधिकार हो गए हमारे, तो छः मौलिक अधिकार हो गए। अब एक एक करके हम इस पर डिस्कशन करेंगे, लेकिन हमने आपको कहा था कि जब संविधान लागू हुआ था तो सात fundamental rights थे और अभी कितने, छः। तो वो एक जो हटाया गया है, हमारा जो मौलिक अधिकार था जो हटाया गया तो वो कौन सा अधिकार था, संपत्ति का अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है। आपकी, आप ऐसा नहीं बोल सकते आपकी प्रॉपर्टी है लेकिन फिर भी आपका उस पर हक नहीं है। अगर सरकार चाहे वेलफेयर के लिए, लोक कल्याण के लिए, राज्य कल्याण के लिए या फिर देश के कल्याण के लिए आपकी ज़मीन की आवश्यकता उसे पड़ती है, ठीक है, या फिर आपके पैसे की आवश्यकता है, तो सरकार उस पर ले सकती है। ये आपके अधिकार, आपके मौलिक अधिकार के तहत नहीं आती है। इसलिए आर्टिकल थर्टी है, इस पर मैंने काफ़ी डिटेल डिस्कशन पहले के वीडियो में कर रखी है, आप जा सकते हैं वहाँ पर देख सकते हैं। भूमि अर्जन जो मैंने बिल के बारे में बताया था। खैर, सभी आपका क्या हो गया, आर्टिकल 31 में जो है संपत्ति का अधिकार रखा आपका पहले जब संविधान लागू हुआ था, बट अब इसे मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है। और जो हटाया गया था अब इसे क्या कर दिया गया, एक कानून बना दिया गया है। इसे आर्टिकल 44 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978 के तहत, ठीक है, चौवालीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल संविधान संशोधन किया गया था 1978 में, और इसे क्या कर दिया गया है, एक कानून, एक लीगल राइट बना दिया गया, ठीक है, एक कानून बना दिया गया है। और इसको किस आर्टिकल में रख दिया गया, आर्टिकल 300 ए में, आर्टिकल 300 ए में इसे रख दिया गया है, किसे, राइट टू प्रॉपर्टी को। और उस समय सरकार किसकी थी ये भी पूछा जाता है आपसे कई बार सवाल, तो मोरारजी देसाई की सरकार थी इस समय, ठीक है। तो सात फंडामेंटल राइट है, पहला समानता का अधिकार, दूसरा आपका स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, right to freedom of religion है, उसके बाद right to education and culture है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार और संपत्ति का अधिकार जिसे हटा दिया गया है, अब उसे आर्टिकल 300 ए में रख दिया गया है, चौवालीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1978 के तहत मोरारजी देसाई की सरकार में। और अब ये क्या है, एक लीगल राइट है, ठीक है, अब ये आपका अधिकार नहीं है। अब पहले अधिकार के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे और जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं बस उसको ही हम डिस्कशन यहाँ पे करने वाले हैं। और अप टू प्री लेवल पे, प्री लेवल कह ले तो आपका bpsc jpsc का प्री, अब रेलवे का प्री मेंस की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, हर चीज़ एग्जाम प्री मेंस सब चीज़ के लिए मोर देन सफिशियंट है ये नोट्स। अब आर्टिकल पहला जो हमारा अधिकार है जो बात करता है समानता का अधिकार, तो पहला जो अधिकार है आपका समानता का अधिकार, और समानता का अधिकार आपको कितने आर्टिकल में बात की गई है, चौदह में, पंद्रह में, सोलह, सत्रह और अठारह।
यानी ये चार पांच आर्टिकल जो आप देखेंगे, इस आर्टिकल की जो खूबियाँ आपको देखने को मिलेगी उसमें समानता की बात की जाएगी, ठीक है। ये आपके मौलिक अधिकार जो दी गई समानता का, इसमें हर एक आर्टिकल आपके समानता की बात करेगी, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो आर्टिकल 14 क्या बोलता है, equality before, equality before law and equal protection of law. मतलब कहा जा रहा है कि विधि के समक्ष समानता एंड विधियों का समान संरक्षण। कहने का अर्थ ये है कि कोई भी कानून, अच्छा एक देखिए आपको दिमाग में ये बात आ रही होगी कल हमने किया क्या कि पार्ट टू जब हमने देखा तो हमने फाइव से इलेवन आर्टिकल देखे और आज हमारा जो आर्टिकल है बारह से थर्टी फाइव तक, बारह से पैंतीस, बट हमने अधिकार स्टार्ट किए मौलिक अधिकार चौदह से। देखिए एक्चुअली है क्या, जो बारहवां आर्टिकल होता है हमारा, ठीक है, बारहवां आर्टिकल में ये बात की गई है, वो राज्य की डेफिनेशन दी गई है आर्टिकल बारह में, तो इंपॉर्टेंट नहीं है राज्य की डेफिनेशन। अब ये वो राज्य नहीं है जो आप राज्य में रह रहे हो, स्टेट, ये राज्य नहीं है जैसे आंध्र प्रदेश, झारखंड, बिहार, उड़ीसा, ये राज्य की बात नहीं है। ये राज्य के डेफिनेशन का अर्थ यह है कि केंद्र सरकार, ठीक है, राज्य सरकार, उसके बाद लोकल गवर्नमेंट और जितने भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं, ठीक है, जितने भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं, इससे आपका तात्पर्य है आपका एक राज्य का, ठीक है, समझे या नहीं समझे। कहने का अर्थ यह है कि ये राज्य अगर आपके साथ आपकी समानता का शोषण करती है, आपका फ्रीडम का शोषण कर रही है, हनन कर रही है, ये कौन राज्य, राज्य मतलब आपका सरकार, भारत सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट या राज्य सरकार या फिर लोकल गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन समझ रहे जैसे कि आपके जितने नेशनल बैंक हो गए, O N G C, P S U हो गए, उसके बाद जितने कोऑपरेटिव बैंक हो गए, जितनी यूनिवर्सिटी हो गए, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी, उसके बाद इंश्योरेंस सेक्टर में अगर बात कर ले जैसे कि एल आई सी, ठीक है, ये जो बीमा धारक जो कंपनियां हैं, लेकिन ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, या फिर लोकल गवर्नमेंट में जैसे स्थानीय सरकार में ग्राम पंचायत होता है, ठीक है, मुखिया हो गए, या फिर अगर आप राज्य सरकार की बात कर ले या केंद्र सरकार, अगर ये लोग कोई भी अगर आपके मौलिक अधिकार का हनन करती है तो आप इनके खिलाफ क्या कर सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ये बात यहाँ पर इसका कहने का अर्थ ये है, आर्टिकल ट्वेल्व यही बताता है, ये राज्य को डिफाइन करता है, राज्य को, स्टेट को डिफाइन कर रहा है। ये राज्य वो राज्य नहीं जो आप सोच रहे हैं, जो मैंने अभी बताया, ये राज्य का अर्थ ये होता है, ठीक है। तो देखिए, तो आर्टिकल 14 क्या कहता है कि आर्टिकल 14 हमें ये बताता है कि विधि के समक्ष समानता रखी जाएगी, यानी कि जो राज्य, राज्य मतलब समझ रहे हैं वही, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, अगर कोई भी कानून बनाए रही है, ठीक है, अगर कोई भी कानून बनाएगी तो वो सभी व्यक्तियों को एक समान, ठीक है, वो सभी व्यक्तियों को एक समान मान करके वो कानून बनाएगी। एक एग्जाम्पल के तहत अगर कोई बैंक कोई नियम बना रही होगी तो वो खास करके ऐसा नहीं कि पूंजीपतियों के लिए वो ऐसा नियम बनाया जाएगा जिससे पूंजीपतियों को फायदा हो, वो हर स्तर के लोगों को एक समान रख करके या एक समान सोच करके वो कानून बनाया जाएगा, जिससे भले वो पूंजीवादियों को फ़ायदा हो जाए और जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है उनको उनको लॉस या हानि हो जाए, बट एक लेवल, एक स्तर की वो कानून बनाने का यहाँ पर ये बात करती है। मतलब समानता का अधिकार यानी कि विधि के समक्ष समानता रखी रखी जाएगी। कोई भी राज्य अगर कानून, राज्य राज्य मतलब समझ रहे, स्टेट का डेफिनेशन मैंने क्या दिया, गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, राज्य स्टेट गवर्नमेंट हो गया या सेंट्रल गवर्नमेंट हो गया या फिर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो गया या लोकल गवर्नमेंट, ये अगर आपका अगर समानता का अधिकार का हनन करेंगे तो आप क्या कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो ये लोग जो भी कोई कानून बनाते हैं तो क्या करेंगे, क्या क्या किया जाएगा, एक समानता रखी जाएगी, ठीक है। और इसके समान संरक्षण भी, ऐसा नहीं है कि अगर कोई आपने कोई क्राइम कर दिया है और आपकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर है, ठीक है, दो पर्सन है, इसने चोरी किया है तो इसको दो साल की सज़ा है और तो इसने चोरी किया इसको भी दो साल की सज़ा, बट ऐसा नहीं है कि इसके लिए केवल कानून ये होगा और ये पूंजीवादी अधिक पैसे वाला तो ये पैसे दे करके अपने उस कानून की संरक्षण कर लेगा, अपने आप को संरक्षित कर लेगा उसे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ये बात कही जा रही है समानता की, ठीक है। तो कानून, तो आर्टिकल 14 आपसे पूछा जाएगा इस सरकार से कि equality before law and equal protection of law, मतलब विधि के समक्ष समानता एंड विधियों का समान संरक्षण, यह कौन सा आर्टिकल की बात कर रही है, तो आर्टिकल 14 कर रही है ऐसी बातें। अब यही आर्टिकल है जो आर्टिकल 14 हमने कहाँ से लिया है, तो ये हमने ब्रिटेन से लिए हैं। और एक आर्टिकल और मैं बताऊंगा जो हमने जापान से लिए। बाकी जितने भी आर्टिकल हमने कहाँ से लिए हैं, मतलब मौलिक अधिकार कहाँ से लिए हैं, तो वो हमने कहाँ से लिए हैं, यूएसए से लिए हैं। तो पहला मौलिक अधिकार इक्वालिटी बिफोर लॉ, यानी कि विधि के समक्ष समानता, जो भी कानून बनाया जाएगा सभी व्यक्तियों को एक समान, एक समान मान करके कानून बनाई जाएगी, ये हमारा कहा था आर्टिकल 14। आर्टिकल 15 की बात कर ले, आर्टिकल 15 देखिए, अब मैंने कहा था कि कोई भी अगर संशोधन जब होगी और वहाँ पहले हम ये बात कर ले कि आर्टिकल 15 कहता क्या है, ठीक है। आर्टिकल 15 को सबसे पहले समझ लीजिए, आर्टिकल 15 कहना क्या चाहता है। देखिए आर्टिकल 15 में ये कहा गया है कि आप कोई भी डिस्क्रिमिनेशन यानी कि कोई भेदभाव नहीं कर सकते हैं। तो अगर भेदभाव से रिलेटेड कोई भी संशोधन होगी तो आर्टिकल 15 में ही रखी जाएगी। 15 का 1 सब क्लॉज बना दिया जाएगा, 15 का 2 सब क्लॉज बना दिया जाएगा, 15 का 3 सब क्लॉज बना दिया जाएगा, उसी प्रकार 4 बना दिया जाएगा, या हो सकता है 4 से ही रिलेटेड वो संशोधन होगा तो फोर ए कर दिया जाएगा, या फिर उसी से रिलेटेड और कोई संशोधन होगा तो बी कर दिया जाएगा। चीज़ें समझ रही। उसी प्रकार आर्टिकल 15, अब ये 15 का सब क्लॉज 1 ये सब जो है bpsc वगैरह जेपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन रेलवे में आपसे डायरेक्ट आर्टिकल 15 ही ऑप्शन में मिलेगा, ये नहीं है। ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है एनटीपीसी वगैरह एसएससी वगैरह के लिए ये आर्टिकल, ये भी आर्टिकल। देखिए आपके साथ ना तो धर्म के आधार पर आर्टिकल 15 क्या बोल रहा है ये सुनिएगा ध्यान से। आर्टिकल 15 का 1 सब क्लॉज वन क्या बोल रहा है, ना तो आपके साथ धर्म के आधार पर, ना आपके साथ जाति के आधार पर, और ना ही आपके नस्ल के आधार पर, और ना ही आपके जन्म स्थान के आधार पर, और ना ही आपके लिंग के आधार पर आपके साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन की जाएगी। और अगर ऐसा किया जाता है तो आप उसको क्या कर सकते हैं, अपराध, या फिर वो एक तरह से वो एक दंडनीय अपराध होगा अगर ऐसा आप करते हैं तो, क्योंकि ये आपकी एक मौलिक अधिकार है। आर्टिकल पंद्रह एक ऐसा कहता है हमें, ठीक है। तो कोई भी, चाहे वो राज्य, कोई भी राज्य, कोई भी राज्य नहीं, मतलब राज्य ऐसा नहीं कर सकता। राज्य ऐसा करने का मतलब कोई भी सरकार, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो या स्थानीय सरकार या कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन आपके साथ ऐसा भेदभाव नहीं कर सकती है धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर। मतलब कि दो पर्सन है, ठीक है, कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और आपको पता है आर्टिकल 15 का वन आपको पता है कि हमारे साथ ऐसा नहीं किया जा सकता है धर्म के आधार पर। एक मुस्लिम पर्सन है और एक क्रिश्चियन पर्सन है, इसने बैंक गया और बैंक में अपने खाता, तो इसके साथ और इसके साथ मुस्लिम के साथ ऐसा नहीं है कि ये भेदभाव कर लेंगे या क्रिश्चियन के साथ भेदभाव कर सकते हैं, धर्म के आधार पर ऐसा नहीं कर सकते हैं। अदरवाइज ये क्या कर सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। आर्टिकल 15 का सब क्लॉज टू इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम इस पे आ रहे हैं आर्टिकल 15 का सब क्लॉज थ्री पे। इसमें देखिए हमने यहाँ पे देखा, अब देखिए अगर थोड़ी सी अगर चीज़ें जब डीप एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पर आपसे बात की गई है समानता की। आर्टिकल 14 क्या बात करती है, इक्वलिटी की, ठीक है, समानता की बात करते हैं। बट अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर समानता नहीं है, ठीक है, लेकिन नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए अभी हम आपको कैसे बताते हैं, देखिए आइए, देखिए यहाँ पर आर्टिकल 15 का वन में आपने क्या देखा कि यहाँ पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, मतलब पूरी की पूरी समानता की बात की गई है भाई। लेकिन जैसे ही आप आर्टिकल 15 का तीसरा सब क्लॉज देख रहे हैं, यहाँ पर एक स्पेशल प्रोविजन की बात की गई है, स्पेशल उपबंध की रखा गया है विकास के लिए, किसके लिए, वुमेन और मतलब महिलाओं और बच्चों के लिए। तो ये तो एक तरह से आप देख रहे हो इक्वलिटी तो नहीं हुई भाई, महिलाओं और बच्चों के लिए एक अलग सा, चाहे राज्य, देखिए अब होता है ना कि आप फॉर्म फिलअप करते हो तो महिलाओं का एक अलग सा कोटा सीट रख दिया जाता है अलग से। तो भाई देख ऐसा बात नहीं है कि यहाँ इक्वलिटी नहीं रखी गई, रखी गई है। अब यहाँ हमारा संविधान ये बात बोलता है कि कोई भी तबका अगर वो विकसित नहीं है, कंपेयर जी मतलब जी आप एक ग्राउंड में, ठीक है, यहाँ पे दस लड़के हैं, अब दस लड़के क्या है कि दस में से आठ लड़के ऐसे थे वो इंग्लिश मीडियम के थे और आप पूरे बैकग्राउंड मतलब कि आपके हिंदी से भी मतलब कि आप स्टेट गवर्नमेंट से पढ़ करके आए हुए थे, तो भाई अब कितना भी हो जाए तो ये बंदा आगे निकलेगा, तो इसको कुछ प्रोविज़न इसीलिए दिया जाता है, समझे। उसी प्रकार हमारा संविधान भी महिलाओं की इतनी स्थिति और बच्चों की स्थिति अच्छी नहीं है हमारे में देश में, तो इसीलिए उनको खास स्पेस है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर भेदभाव किया जा रहा है कि महिलाओं को आरक्षण दे दिया जा रहा है या कोई स्पेशल प्रोविज़न बच्चों को दे दी जा रही है, ऐसा इसलिए दिया जा रहा है ताकि इक्वलिटी समानता बने रहे पुरुषों और महिलाओं के बीच में, बच्चे और यंगर के बीच में, समझ रहे हैं चीज़ें।
इसलिए ये ना सोचे कि यहाँ पर समानता फॉलो नहीं हो रही है, बिल्कुल हो रही है। तो आपसे पूछा भी गया है ये सवाल आपके एसएससी में कि महिलाओं के लिए जो स्पेशल प्रोविज़न जो रखी गई आर्टिकल कौन सी के तहत, तो आर्टिकल 15 का तीसरा है सब क्लॉज। आर्टिकल 15 का चौथा सब क्लॉज क्या बोलता है, यहाँ पर एक स्पेशल प्रोविजन दिया गया है डेवलपमेंट विकास के लिए S C S T and backward caste जितने भी है, ठीक है। अगर जितने भी एस सी एस टी या फिर सेम वही बात है, <coughs> जितने भी एस सी एस टी है या पिछड़े वर्ग के जितने भी लोग हैं, उनकी सामाजिक स्थिति या फिर उनकी शैक्षिक शैक्षणिक स्थिति अच्छी हो सके, विकास हो सके, इसके लिए एक स्पेशल प्रोविज़न की बात करती है, या फिर चाहे तो राज्य उसके लिए एक स्पेशल प्रोविज़न का प्रबंध कर सकता है। जैसे कि आपने देखा है कि एस सी एस टी वालों के लिए ट्रैवल फ्री कर दी जाती है एग्जामिनेशन के ड्यूरिंग, या फिर उनको कुछ स्कॉलरशिप दिया जाता है ताकि इक्वलिटी बनी सके, वो भी उस जनरल के तबके तक आ सके। अब इस पे आप बहुत सारे आप डिबेट भी कर सकते हैं, ठीक है, इसमें बहुत तरह के पॉलिटिक्स भी आ सकते हैं, तो वहाँ नहीं जाना, बट जो हमारा संविधान कर रहा है हम उसको आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। चीज़ें समझ में आई कि नहीं आई। और ये बहुत महत्वपूर्ण और एकदम पूछा गया सी बी टी वन में, फिर से पूछा जाएगा भाई। आर्टिकल पंद्रह छः, ठीक है, आर्टिकल पंद्रह का सब क्लॉज सिक्स क्या है। <clears throat> अब सिंपल सी बात है भाई, आपने देख रहा आर्टिकल 15 का चौथा सब क्लॉज, इसको भी अमेंडमेंट करके ही ऐड किया होगा, इसको भी अमेंडमेंट करके ही ऐड किया गया होगा। उसी प्रकार ये तो इंपॉर्टेंट नहीं थे इतना अमेंडमेंट, ये आपको याद रखना है कि 103 अमेंडमेंट किया गया था 2019 में, उसके तहत आपको आर्टिकल 15 का 6 संविधान में जोड़ा गया। और इसमें क्या बात की गई है, जो जनरल कैटेगरी को 10% की रिजर्वेशन दी गई है ई डब्ल्यू एस के तहत, ठीक है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, ठीक है, के तहत आधार पर आपको क्या किया गया है, 10% का रिजर्वेशन दिया गया। लेकिन आर्टिकल 15 का 6 ये जो प्रोविजन दिया गया कहाँ पर, ये एडमिशन के लिए कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट या प्राइवेट इंस्टीट्यूट में आपको एडमिशन चाहिए तो ई डब्ल्यू एस का एक अलग कोटा रखा गया है। देखिए जनरल में भी कुछ इकोनॉमिक वीकर सेक्शन रखा है लोग, तो उनको भी इक्वलिटी लाने के लिए, उस जनरल के इक्वलिटी लाने के लिए, अब एस सी एस टी को इक्वलिटी, जनरल के इक्वलिटी लाने के लिए प्रोविजन दिए गए। उसी प्रकार देखिए यहाँ पर हुआ ना बात ये, तो आप, आप कॉन्ट्रडिक्ट नहीं कर सकते हैं चीज़ों को। अब यहाँ पे हमने बात कर ली है भाई आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15, तो एक बार रिकॉल कर ले। आर्टिकल 14 हमें बोलता है क्या, विधि के समक्ष समानता की बात करते हैं, मतलब कोई भी कानून अगर राज्य बनाएगी, राज्य का डेफिनेशन हमने दिया है सेंटर, स्टेट, लोकल और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ये अगर कोई भी कानून बनाएगी तो सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाई जाएगी। ये कौन बोलता है, आर्टिकल 14। ये कहाँ से लिया हमने, ब्रिटेन से लिया। आर्टिकल 15 क्या बोलता है, आर्टिकल 15 बोलता है कि आपके साथ अगर कोई भी ऐसी भेदभाव की इसमें बात की जाती है, आर्टिकल 15 का एक बोला गया है कि आपके साथ ना तो धर्म के आधार पर, ना जाति के आधार पर, ना नस्ल के आधार पर, ना लिंग के आधार पर, ना ही जन्म के स्थान पर आपके साथ कोई भी भेदभाव की जाएगी। आर्टिकल 15 का 3 क्या बोलता है कि एक स्पेशल प्रोविजन दी गई है महिलाओं और बच्चों के विकास के लिए। आर्टिकल 15 का 4 क्या बोलता है कि जो भी बैकवर्ड क्लास में यानी कि पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनके विकास के लिए, उनके सामाजिक स्थिति और शैक्षणिक विकास के लिए एक स्पेशल प्रोविजन चाहे तो राज्य बना सकती है, ठीक है। और आर्टिकल 15 का 6 काफ़ी महत्वपूर्ण, जो 103 संविधान संशोधन के तहत 2019 में हमारे संविधान में जोड़ा गया, जिसमें कहा गया था कि 10% रिजर्वेशन की बात की गई है economic weaker section general category में। लेकिन ये जो बात की गई थी एडमिशन के लिए, अब आप सोच रहे होंगे गवर्नमेंट जॉब में भी है, तो हम उसको आगे आपको बताएंगे कि वो कौन से आर्टिकल में आती है। अब हमारा 15 आर्टिकल खत्म होने के बाद आर्टिकल नंबर 16 में आते हैं। देखिए आर्टिकल 16 बोलता है क्या कि सभी नागरिकों के लिए लोक नियोजन के मामले, मामले, मामले पर अवसर, अवसरों की समानता होगी। ठीक है, आर्टिकल 16 देखिए है नहीं इंपॉर्टेंट उतना, आर्टिकल 16 का एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसमें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मतलब सिंपल बात है कि यहाँ पे इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात कर रही है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, ठीक है। कोई भी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट है यानी कि लोक नियोजन है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट अगर बात की अगर आती है तो सभी सिटीजन को एक समान अवसर की यहाँ पर बात की गई है, ठीक है, सभी को समान अवसर दिया जाएगा। अब आइए आर्टिकल सोलह का छः, जिसमें 10% रिजर्वेशन जनरल कैटेगरी का जो दिया प्रावधान रखा गया गवर्नमेंट जॉब के लिए। ये आपको क्लियर है कि आप अगर गवर्नमेंट जॉब का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आपके लिए 10% रिजर्वेशन सीट रखा जाएगा इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए। आर्टिकल 16 का 6 बोलता है और आर्टिकल 15 का 6 क्या बोलता है, आपको एडमिशन की बात करता है। ये जो ऐड किया गया था संविधान में इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का किस संविधान के तहत, तो 103 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 के तहत। क्लियर। आर्टिकल 17 क्या बोलता है, एवोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। 18 भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि छुआछूत का अंत है। अगर आपके साथ कोई भी छुआछूत करता है ऐसा तो आ तो वो एक तरह का दंडनीय अपराध है, आपका मौलिक अधिकार है कि आपके साथ कोई भी छुआछूत जैसा बर्ताव नहीं कर सकता। ये आर्टिकल सेवनटीन हमें बोलता है, एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी। और आर्टिकल 18 अंतिम आर्टिकल समानता का अधिकार, ठीक है। समानता की जो बात की जा रही थी आर्टिकल 14 से 18 में, ये हमारा 18वां जो है, आपने अभी 14 से 18 तक जितने भी अधिकार आर्टिकल की बात की आपने देखा यहाँ पर इक्वलिटी रखी गई थी, इक्वलिटी के अधिकार अधिकार की बात की गई थी। और अंतिम जो अधिकार है यहाँ पर रखा गया है एबोलिशन ऑफ टाइटल, मतलब उपाधियों का अंत। ऐसा नहीं है कि आप कोई उपाधि ले ले तो वहाँ पे देखिए, अब आपको कोई उपाधि दे दी जाएगी, समझिएगा क्या है उपाधि का अर्थ। यहाँ पर सेंस ये है कि अगर आप सेना को छोड़ करके बात की जा रही है, ठीक है, सेना को छोड़ करके यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है, क्योंकि सेना को सम्मान में अगर कोई भी उपाधि दी जाती है तो वो एक्सेप्टेबल है। बट अगर आप किसी अदर कंट्री में जा रहे हो और अदर कंट्री अगर आपको कोई उपाधि दे रहा है तो आप उस उपाधि को नहीं ले सकते हैं, बट ले सकते हैं। इसके लिए एक शर्त है कि आपको सबसे पहले इसका परमिशन लेना होगा प्रेसिडेंट से, तब जाकर के आप उस सम्मान को ले सकते हैं। तो प्रेसिडेंट देखते हैं भाई हाँ इस सम्मान से हमारे देश के नाम और भी ऊंचा होंगे, तो वो आपको बोला जाए कि हाँ बिल्कुल ले सकते हैं। बट ऐसा कोई उपाधि जिससे हमारे देश के लिए खतरा हो या फिर उससे असमानता उत्पन्न हो सकती है, तो ये जो आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। तो एबोलिशन ऑफ टाइटल, तो आर्टिकल 14 से 18 तक हमने देखा क्या समानता के अधिकार की हमने बात की। समानता के अधिकार में 18 से 14 से 18 हमने देख लिया। 14 हमने दिया क्या, विधि के समक्ष समानता। 15 में हमने क्या बात किया, एक्सप्लोइटेशन के बाद। 16 की अपॉर्चुनिटी, समान अपॉर्चुनिटी की बात की जा रही थी, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट। 17 में हमने क्या देखा, अनटचेबिलिटी, मतलब एबोलिश, मतलब जो छुआछूत का हमने क्या किया, अंत किया है कि आपके साथ अगर छुआछूत ऐसा होता है, ये आपका अधिकार है, तो आप वो एक तरह से दंडनीय अपराध है। और अंतिम आर्टिकल एबोलिशन ऑफ टाइटल, मतलब उपाधियों का अंत है, ठीक है। और इसी के तहत कुछ स्पेशल प्रोविजन वुमेन्स के लिए रखा गया आर्टिकल 15 3 के तहत में। आर्टिकल 15 1 के तहत में क्या रखा गया है कि जितने भी आप, चाहे आप धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, धर्म जन्म स्थल के आधार पर या लिंग के आधार पर, आप इसके साथ भेदभाव नहीं कर सकते हैं। और जनरल रिजर्वेशन जो दिया गया है 10% ई डब्ल्यू एस को गवर्नमेंट जॉब के लिए आर्टिकल सोलह छः कहता है, 103 संविधान संशोधन 2019 में इसे जोड़ा गया था। और अगर बोला जाए इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को 10% का रिजर्वेशन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट या प्राइवेट इंस्टीट्यूट में एडमिशन के तहत, ये कौन सा आर्टिकल बोलता है, तो 15 का 6 बोलता है। और गवर्नमेंट जॉब के लिए आर्टिकल 16 का ये 6 कहता है। क्लियर है। अब हम आएंगे आर्टिकल जो हमारा होगा नेक्स्ट 19 से 22, ठीक है। आर्टिकल 19 और 22 ये आपको स्वतंत्रता का अधिकार देता है और आपको क्या-क्या स्वतंत्रता देता है ये हम इस पर डिस्कशन करेंगे। आर्टिकल 19 जो बोलता है कि राइट टू फ्रीडम की बात करती है आर्टिकल 19, ठीक है। और सबसे महत्वपूर्ण आपसे पूछा जाता है कि जब आप हमारे देश में कोई भी आपातकाल की ऐसी सिचुएशन आती है, नेशनल इमरजेंसी होती है, तो सबसे पहले आपका यही अधिकार छीन लिया जाता है, आपसे सरकार ये अधिकार छीन लेती है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण सवाल आपसे पूछा हुआ सवाल है कि आपातकाल के दौरान आपसे कौन सा अधिकार आपसे छीन ली जाती है, तो नेशनल इमरजेंसी के दौरान आपसे आर्टिकल 19 आपसे छीन ली जाती है। आर्टिकल 19 कहता क्या है, आर्टिकल 19 1 का ए, ठीक है, आप देख सकते हैं आर्टिकल 19 1, आर्टिकल 19 सब क्लॉज 1 का ए क्या बोलता है कि right to freedom of speech and expression, अभिव्यक्ति एवं बोलने की स्वतंत्रता है। आर्टिकल 19 में आपको बोला गया है कि right to freedom of speech and expression मतलब अभिव्यक्ति एवं बोलने की स्वतंत्रता। आपको बोलने की स्वतंत्रता है, बोलने की आज़ादी है हमारे देश में, और अभिव्यक्ति की भी आवाज़ आज़ादी। अभिव्यक्ति का कहने का अर्थ है मतलब प्रेस की स्वतंत्रता। आपसे पूछता है कि प्रेस की स्वतंत्रता, आरटीआई यानी कि सूचना यानी जानने का अधिकार, ये किस आर्टिकल के तहत हमें दिया गया? तो आर्टिकल 19 या फिर आर्टिकल 19 सब क्लॉज ए के तहत आपको दिया गया है। दूसरा आपका मौलिक अधिकार झंडा फहराने का अधिकार भी आपका एक मौलिक अधिकार है, इसे भी आर्टिकल 19 ए में ही जोड़ा गया है। कब जोड़ा गया था ये भी आपसे पूछता है, तो 2002 में। काफ़ी महत्वपूर्ण है ये सेशन जो आपका चल रहा है। उसके बाद नेक्स्ट आपको जो आर्टिकल दिया गया है आर्टिकल, आर्टिकल 19 का सब क्लॉज 1 का सी, ठीक है, आर्टिकल 19 सब क्लॉज 1 का सी, इसमें कहा गया है कि आपका एक मौलिक अधिकार है, आप कोई भी संगठन या कोई भी समिति को आप बना सकते हैं, उसका फॉर्मेशन कर सकते हैं, यह आपका एक मौलिक अधिकार है। चाहे जैसे एग्जांपल एज ए एनजीओ की आपकी स्थापना करनी है या कोई भी संघ आपको बनाने, आप बिल्कुल उसके लिए इंडिपेंडेंट आप बना सकते हैं। आर्टिकल 19 1 सब क्लॉज 1 का सी कहता है।
अब कुछ अपराधियों को भी कुछ अधिकार दिए गए हैं, जैसे कि अगर आपने कोई अपराध किया है और अब आप अपराधी घोषित हो जाते हैं, जैसे आपने चोरी, तो क्या क्या अधिकार है, तीन अधिकार है। ये अधिकार भी सिंपल सी बात है, अमेंडमेंट करके लाया गया था। तो जैसे आर्टिकल 20 का एक में रखा गया है, इसको 20 का दो में रखा गया है और ये आर्टिकल 20 का तीन में रखा गया, ठीक है। तो खैर ये आपसे नहीं पूछता है इतना, लेकिन ये आपसे जरूर पूछेगा कि अपराधियों का जो मौलिक अधिकार है वो किस आर्टिकल के तहत आता है, तो आर्टिकल 20 के तहत आता है, आर्टिकल 20 के तहत। आर्टिकल 19 क्या देता है, राइट टू फ्रीडम, स्वतंत्रता का अधिकार देता है आपको, बोलने की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, प्रेस की स्वतंत्रता, सूचना का अधिकार, अधिकार आर टी आई भी इसी के अंदर आता है, जानने का अधिकार और झंडा फहराने का अधिकार 2002 के तहत आर्टिकल 19 में ही जोड़ा गया था। अब देखिए अपराधियों को क्या स्वतंत्रता, सॉरी क्या मौलिक अधिकार दी गई है, तो तीन अधिकार है कि आपने जो भी कोई भी आपने अपराध किया था, मान लेते हैं कि आपने 2002 में कोई अपराध किया है और आपको सजा दी जा रही है अब 2000 फाइनली मतलब जज वगैरह हाई कोर्ट कोर्ट वगैरह से सब कुछ फाइनली आउटकम आते आते 2004 हो गया। तो ऐसा नहीं है कि आपने जो अपराध किया था, चोरी किया था, तो चोरी का जो अपरा जो दंड था चार साल जेल, और अभी जो है यहाँ पे कुछ संविधान में चेंज करके ऐसा कर दिया कि अब छः साल जेल हो गया। तो ऐसा नहीं कि अभी प्रेजेंट में जो नियम है छः साल तो आपको छः साल का सज़ा दिया जाएगा, नहीं, उस समय जब आपने अपराध किया था और उस समय उसके अकॉर्डिंग जो सज़ा थी वही सज़ा आपको दी जाएगी। पहला तो आपका मौलिक अधिकार ये है। दूसरा आपको मौलिक अधिकार ये दिया जाता है कि अगर आपने एक ही अपराध, चोरी ही आपने चार बार अगर कर लिया है तो ऐसा नहीं कि आपको चार बार सज़ा दी जाएगी, ठीक है, आपको उसके लिए एक अपराध के लिए आपको एक बार ही सज़ा दी जाएगी। तो यही कहा जाता है दोहरी सज़ा का संरक्षण है, मतलब प्रोटेक्शन ऑफ डुअल जेपर्डी। ये आर्टिकल 20 का सब क्लॉज 2, आर्टिकल 20 का सब क्लॉज 1 कहता है। और अंतिम जो आपको मौलिक अधिकार दी गई है protection from self incrimination against one self, मतलब इसका अर्थ ये है, कहने का अर्थ यहाँ पर यह है कि किसी भी व्यक्ति को खुद के विरुद्ध गवाही के लिए बाध्य आप नहीं कर सकते हैं। अगर आप अपराधी तो आपको ऐसा फोर्स नहीं किया जा सकता है कि आप अपने अगेंस्ट ही गवाही, आप अपना गवाही खुद आप बन जाए, मतलब अपने अगेंस्ट बात कर लें। ये आपको मौलिक अधिकार दिया गया आर्टिकल 20 में, ये अपराधियों का एक अधिकार है। तो आप देखिए मैंने कहा 19 आपका क्या बोलता है, आर्टिकल 19 कहता है स्वतंत्रता, sorry freedom, right to freedom की बात करता है, मतलब आपको स्वतंत्रता का अधिकार देता है। तो आपने देखा 19 का एक आपको स्वतंत्रता का अधिकार दिया है, क्या चीज़ का, बोलने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। आर्टिकल 20 में आपको, आपने, आप अगर अपराधी है तो आपको भी एक स्वतंत्रता दी गई है, ठीक है। आप अपराधी होने के साथ साथ आपको तब भी एक मौलिक अधिकार है, ये तीन मौलिक अधिकार है कि आप उसको वही दंड मिलेगा जो उस समय दंड की जो प्रोविज़न थी। आपको एक अपराध का एक, मतलब कि एक अपराध के लिए आपको ऐसा नहीं है कि दो तीन बार आपको सज़ा दी जाएगी, वही एक बार ही आपको सज़ा दी जाएगी। और उसके बाद आप अपने के लिए, अपने मतलब स्वयं के विरुद्ध आप गवाही का संरक्षण का आपका अधिकार है।
आर्टिकल 21 काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, एकदम एग्जाम में पूछा गया है। और यही आर्टिकल 21 है जो यूएसए से नहीं लिया गया है, ये आपका लिया गया जापान से। तो मैंने कहा मौलिक अधिकार कहाँ से लिया हमने, तो यूएसए से लिए हैं। बट आर्टिकल 14 यानी कि राइट टू इक्वलिटी, विधि के समझ समानता यानी कि इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये जो लिया गया ब्रिटेन। और आर्टिकल 21 right to right to life यानी कि जीने की स्वतंत्रता, personal liberty, right to life and personal liberty की जो बात करता है आर्टिकल 21, जो हमने कहाँ से ली है, तो हमने जापान से ली है। ये आपसे बार बार पूछता है एग्जाम में। बाकी जितने भी आपके मौलिक अधिकार हैं, दो मौलिक अधिकार, एक ब्रिटेन से 14 आर्टिकल 21 हमने कहाँ से लिए, जापानी में। याद करवाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण है। यानी जीने की स्वतंत्रता एंड पर्सनल लिबर्टी, ये हमने कहाँ से लिए, तो जापान से लिए है। अब इसमें क्या क्या जीने की स्वतंत्रता के तहत क्या क्या आती है, आप इसको फिर से मैं रिकॉल करूँ। आर्टिकल 21 जापान से लिए गए है, ये आपकी मौलिक अधिकार है। और इसमें क्या बात की गई है, right to life and personal liberty, मतलब जीने की स्वतंत्रता है आपको, खाने की स्वतंत्रता जैसे सोने की स्वतंत्रता, आपको कहीं भी जाकर के आप निवास कर सकते हैं। और एक अधिकार आपको दिया गया है राइट टू एजुकेशन की, आपको शिक्षा पाने का अधिकार है। कौन से संविधान संशोधन के तहत, तो छियासीवां संविधान संशोधन 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 के तहत राइट टू एजुकेशन को ऐड किया गया था आर्टिकल 21। आपसे पूछा जाएगा राइट टू एजुकेशन कैसा अधिकार है, तो ये आपका एक फ्रीडम, राइट टू फ्रीडम है आपका, यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार है, यानी कि राइट टू लाइफ है ये आपके। और आर्टिकल 21 के तहत आती है। किस संविधान संशोधन के तहत, तो छियासीवां, छियासीवां संविधान संशोधन के तहत 2002 में इसे एक मौलिक अधिकार का आपको दर्जा दिया गया है। और आपको ये भी स्वतंत्रता है भाई, ठीक है, parts of the joke, joke of the part है ये, ठीक है, कि गर्लफ्रेंड रखने का भी बिल्कुल अधिकार है आप, और आपको मनपसंद शादी करने का भी अधिकार है, मतलब लव मैरिज कर सकते हैं किसी भी आप, आपके रिलेशनशिप में, आप कहीं भी जा, कहीं से भी मतलब आपका रिलेशन है तो आप उनसे शादी कर सकते हैं। बट लव टू अरेंज हो तो वो ज़्यादा बेस्ट हो सकता है। बाकी आपको कहानी इसकी स्टोरी पता है, इसलिए आपकी ये फ्रीडम है, ये हमारा मौलिक अधिकार है। आप जन्म लेते के साथ ही आपको ये अधिकार हमारा भारत या हमारा संविधान आपको ये दे देता है। ऐसा नहीं है कि आपको सरकार इसको लागू करेगी, यह आपकी मौलिक अधिकार है। और अगर आपको इसके खिलाफ कोई आपका इसका शोषण करता है या आपको कोई भी आपको, तो आप इसके खिलाफ आप न्यायालय भी जा सकते हैं। इसलिए मनपसंद शादी करने का भी आपको अधिकार है, ठीक है मेरे भाई। अब ऐसा नहीं है, बाकी आप समझदार हैं, चीज़ें समझ गए होंगे। आगे जो हमारा अधिकार आया है, हमारा जो मौलिक अधिकार है आर्टिकल 22, protection against arrest detention in certain cases. कहने का अर्थ क्या है, हमने देखा आर्टिकल 19 right to freedom, right to freedom, इसमें हमने 19 से 22 आर्टिकल्स देखे, अभी देखने वाले हैं। और 19 हमने देखा क्या बात की गई थी आर्टिकल 19 में, आपसे क्या बात, आपको क्या स्वतंत्रता दी गई थी, बोलने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, उसी के अंदर आरटीआई थी, सूचना का अधिकार थी, झंडा फहराने का अधिकार। 20 में अपराधियों को कुछ अधिकार दिए गए, आप अपराधी हैं फिर भी आपको 3 अधिकार दिए गए, मौलिक अधिकार है वो।
और वो बिल्कुल फॉलो करनी ही पड़ेगी। और आर्टिकल 21 आपको दी गई है राइट टू लाइफ की, और आर्टिकल 22 बोलती है कि अगर आपकी गिरफ्तारी हो रही है तो उस दशा में आपको तीन मौलिक अधिकार है, तभी आपकी गिरफ्तारी की जा सकती है। पहला तो आपको सबसे पहले बताना होगा गिरफ्तार करने वाले पुलिस को कि किस रीज़न पे आपको गिरफ्तारी की जा रही है। दूसरा 24 आवर्स के अंदर में, अब ऐसा है कि आपको जहां पर अरेस्ट किया गया है और वहां से आपके थाने की दूरी ही 60 किलोमीटर पर है, तो ऐसा नहीं है कि आपको 60 किलोमीटर जाने में ही 24 घंटा लगे, तो वो दूरी उस टाइम पीरियड को काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। लेकिन जब आपको अरेस्ट किया गया है और उस अरेस्ट करने के बाद जब आप वहाँ पहुँच जाते हैं, उस दूरी को कवर करने वाला टाइम को हटा करके 24 आवर के अंदर आपको क्या करना है, आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा। और आप इसके लिए मौलिक अधिकार आपको ये भी दी जाती है कि आप स्वतंत्र हैं अपने मनपसंद वकील रखने के लिए। ये दिया गया कि इनको अगर आपको गिरफ्तारी की जाती है तो इस समय आपके पास तीन मौलिक अधिकार होते हैं, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं होता तो आप इसके खिलाफ आप न्यायालय भी जा सकते हैं। अब हम बात करेंगे आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24। ये आर्टिकल करके हम आज वीडियो को ख़त्म करेंगे ताकि अगले वीडियो में मौलिक अधिकार को कंप्लीट कर ले, ताकि चीज़ें आपको याद हो सके, ठीक है। कहने का अर्थ यही है कि चीज़ें आपको याद रह सके, चीज़ें आप समझ सके। बाकी वीडियो ख़त्म तो कितने भी जल्दी में चीज़ें आप ख़त्म कर सकते हैं। आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 में बोला गया है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, यानी कि शोषण की बात की गई इसमें, शोषण आपका नहीं किया जा सकता है। जैसे कि आर्टिकल 23 में बोला गया human trafficking and human trafficking and forced labour, मतलब मानव का दुर्व्यवहार या फिर बाल सेवा। ऐसा नहीं है कि आपके साथ आपको कैदी बना करके आपके साथ दुर्व्यवहार, आपके साथ गलत बिहेवियर किया जा रहा है। किसी व्यक्ति की खरीदारी या किसी व्यक्ति को की बिक्री की जा रही हो, आप समझ रहे चीज़ें कि आ, मतलब स्त्रियों को मतलब होता है ऐसा कि उनको उनको बेचा जाता है पैसों का, उनके साथ गलत धंधा करवाए जाते हैं, या ये सब एक ये आपका मौलिक अधिकार, अगर ऐसा हो रहा है तो आप इसके अगेंस्ट खड़े होकर के आप न्यायालय जा सकते हैं भाई। और साथ के साथ जैसे कि बंदिया मजदूर मजदूरी आपने सुना होगा कि आपको बंदी बना करके आपसे मजदूरी कराए जाते हैं, तो ये एक दंडनीय अपराध है ये सब आर्टिकल 23 के तहत। आर्टिकल 24 क्या बोलता है कि एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन, अगर 14 साल तक के कोई बच्चे हैं तो आप उसको को कोई भी काम नहीं करवा सकते। कोई भी काम करवाने का मतलब ये नहीं कि आप उससे घर पे काम नहीं करवा सकते, घर पे बिल्कुल जम के काम करवाइए, बस उनको आप किसी फैक्ट्री में, किसी होटल में, किसी माइंस में, किसी इंडस्ट्री में आप काम नहीं करवा सकते हैं जहाँ पर उनकी जान की खतरा हो सकती है। आठ चौदह वर्ष तक के बच्चे को आर्टिकल 24 ये कहता है, ठीक है। बट घर में जम करके काम करवाइए उनसे ताकि स्वस्थ अच्छा रह सके। तो ये आज हम इसे ख़त्म करेंगे, एक बार हम इसे रिकॉल कर लेते हैं ताकि चीज़ें आपको आसानी से आप रिवाइज भी कर पाएँ।
हमने बात की है टोटल छः fundamental rights के, और fundamental rights हमने जो लिए हैं छः के छः मौलिक अधिकार यूएसए से लिए हैं, लेकिन दो अधिकार आर्टिकल आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 हमने लिए हैं जापान से और ये हमने लिए हैं ब्रिटेन से। आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18, आर्टिकल 14 से आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 क्या कहता है? ये कहता है राइट टू इक्वलिटी, यानी कि समानता का अधिकार की ये हमसे बात करता है। आर्टिकल 14 हाँ, क्या बोलता है? विधि के समक्ष समानता, इक्वलिटी बिफोर लॉ। आर्टिकल 15 क्या कह रहा था? प्रोविजन, मतलब कि आपके साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जा सकता है जन्म के स्थान पर, धर्म के स्थान पर, जाति के स्थान आधार पर, या फिर जन्म स्थल के आधार पर या लिंग के आधार पर। आर्टिकल 15 का तीन क्या कहता है कि एक महिलाओं के लिए या फिर बच्चों के लिए एक स्पेशल प्रोविजन राज्य क्या कर सकती है, एक उपबंध जारी कर सकती है। आर्टिकल 15 का चार क्या बोलता है कि एक स्पेशल प्रोविजन बैकवर्ड क्लास के या फिर एस सी एस टी लोगों के सामाजिक और शैक्षणिक विकास के लिए कोई भी राज्य, राज्य का अर्थ क्या है, सेंट्रल, स्टेट, लोकल और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कोई भी उपबंध या स्पेशल प्रोविजन बना सकते हैं इनके विकास के लिए। और आर्टिकल 15 का छः कहा गया है, ये जो जोड़ा गया था कब 103 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 के तहत 10% रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस को दिया गया था गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट या पार्ट प्राइवेट इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए। आर्टिकल 15 के बाद आर्टिकल 16 में हमने आए थे तो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए एक समान अवसर, ठीक है, पब्लिक को जनरेट की जाएगी, वहाँ पे कोई भी दुर्व्यवहार नहीं किया जाएगा, असमानता नहीं रखी जाएगी। आर्टिकल 16 का 6 में ही टेन परसेंट रिजर्वेशन दिया गया था गवर्नमेंट जॉब के लिए ईडब्ल्यूएस सेक्शन के तहत जनरल कैटेगरी को। आर्टिकल 17 बोलता है एवोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, यानी कि छुआछूत का अंत है, छुआछूत का व्यवहार करना एक तरह का दंडनीय अपराध है। अठारह आर्टिकल 18 कहता है एवोल्यूशन ऑफ टाइटल, कोई भी उपाधि वाली बात ऐसी नहीं होगी सेना को छोड़ करके, और बशर्ते अगर कोई उपाधि आपको दी जा रही है तो उससे पहले आपको प्रेसिडेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। नेक्स्ट हमारा आया था चौदह से अठारह के बाद आर्टिकल नंबर 19। आर्टिकल 19 हमें क्या कहता है? राइट टू फ्रीडम, हमें स्वतंत्रता है। आर्टिकल 91 वन क्या हमें स्वतंत्रता दी थी? बोलने की स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जिसके तहत आरटीआई, सूचना का अधिकार, झंडा फहराने का अधिकार 2002 में ही इसे जोड़ दिया गया था। आर्टिकल 19 का वन एक सब क्लॉज के तहत हमने ये देखा। आर्टिकल 19 वन सब क्लॉज सी में हमने क्या देखा? आर्टिकल 91 के में सी में हम हमने देखा था कि आपको संगठन और समिति बनाने का भी अधिकार है। उसके बाद आर्टिकल 19 के बाद आर्टिकल 20 आए। 20 में अगर आप कोई अपराधी हैं तो अपराधी के तहत भी आपको तीन मौलिक अधिकार दिए गए हैं, जैसे कि आपको वही पनिशमेंट दी जाएगी जो आपने उस समय अपराध किए थे, जो उस समय जो दंड थे। उसके बाद आपको एक अपराध के लिए एक बार ही आपको सज़ा दी जाएगी और उसके बाद आप खुद गवाही के लिए आपको क्या किया जाएगा, जोड़ आप पर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। स्वयं के विरुद्ध गवाही का संरक्षण का आपके पास अधिकार होगा। आर्टिकल ऐसा 20 कहता है। आर्टिकल 21 में आपको क्या है, right to life and personal liberty की बात की गई है, मतलब खाने की स्वतंत्रता, रहने का। इसी में आपको राइट टू एजुकेशन जोड़ दिया गया था। छियासी छियासीवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, छियासीवां 2002 के में, ठीक है। और यही आपने जापान से लिया था। और आर्टिकल 22 में बात किया जाता है कि प्रोटेक्शन, गिरफ्तारी जब आपकी हो रही है तो आपको तीन मौलिक अधिकार है। 24 आवर में आपको मजिस्ट्रेट के पास पेश करनी होगी, वारंट आपको बताना होगा किस रीज़न पे आपको गिरफ्तारी की जा रही है, और तीसरा आप अपने खिलाफ अपने लिए सॉरी अपने लिए स्वतंत्र है मनपसंद वकील रखने के लिए। और आर्टिकल 23 से 24 कहा जाता है आपके शोषण की बात, कि 23 बोलता है कि कोई भी आप human trafficking, human trafficking and force labour, ठीक है, कोई मानव दुर्व्यवहार या बाल श्रम नहीं करवा, बाला बलात् श्रम नहीं करा सकते हैं। और आर्टिकल 24 कहता है कि चिल्ड्रन एम्प्लॉयमेंट की बात करता है, 14 वर्ष के बच्चों को आप कोई भी आप कार्य नहीं करवा सकते फैक्ट्री, माइंस, इंडस्ट्री वगैरह में, ठीक है। चीज़ें आई होप आपको क्लियर हो गई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। आगे कल हम लोग मौलिक अधिकार कंप्लीट कर रहे होंगे, तो अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।